जो आपका ए है ये मेटल है और ये क्या आपका नॉन मेटल है। इतना। हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपका अंकित सर लेके आ गया हूँ पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट। तो आज हम पढ़ेंगे एक शॉट में, वन शॉट में, वो भी क्या, पीरियोडिक टेबल को, है ना। क्या पढ़ेंगे? पीरियोडिक टेबल को पढ़ेंगे। देखो बच्चा पार्टी, बहुत से टीचर्स इस चैप्टर को पीरियोडिक टेबल बोलते हैं, जैसा कि अभी हमने भी बोला था पीरियोडिक टेबल, या आप पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट बोलते हैं। एक बात ध्यान रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्लास टेंथ के पॉइंट ऑफ व्यू से तो है ही भाई, बहुत से बच्चों को डिफिकल्ट भी लगता है ये चैप्टर, है ना। लेकिन ये क्लास इलेवेंथ में आप जाओगे, ट्वेल्थ में जाओगे, या फिर आप फर्दर नीट जेई की तैयारी करेंगे, तब के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो बहुत ध्यान से पढ़ना, बहुत गौर से पढ़ना भाई, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो चलते हैं, देखते हैं। उससे पहले अपन देख लेते हैं, थोड़ा वेटेज के बारे में जान लेते हैं। तो यहां से एक क्वेश्चन तो थ्री मार्क्स का पूछा गया है, कितना? एक क्वेश्चन तो थ्री मार्क्स का और एक क्वेश्चन फोर मार्क्स का। यदि देखे जाए यहाँ पे जो टोटल क्वेश्चन पूछे गए हैं वो टोटल सेवन मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपना chapter periodic classification of element या पीरियोडिक टेबल। जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे बहुत सारे एलिमेंट लिखे हुए हैं, इन सभी एलिमेंट का हमको क्या करना है, अरेंजमेंट करना है, वो भी एक पेपर पे। क्यों करना था अरेंजमेंट, क्यों करना था? क्योंकि इसकी क्या हो सके, सिस्टमैटिक स्टडी हो सके। क्या हो सके? सिस्टमैटिक स्टडी हो सके। ऐसा थोड़ी ना है कि एक एलिमेंट यहां तो एक एलिमेंट यहां, डिफरेंट डिफरेंट जगह जब एलिमेंट पड़े होंगे तो हम स्टडी नहीं कर सकते हैं, इसीलिए इसको एक जगह अरेंज करना था। तो इसके लिए बहुत सारे साइंटिस्ट आए, जैसे आपके पहले आए डोबेनियर साहब आए, फिर न्यूलैंड साहब आए, फिर कौन से आए आपके मेंडलीव, और फिर आए मोजले। मोजले या उसी को अपन बोलते हैं आजकल क्या, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, उन्हीं की पढ़ते हैं। तो हम जानेंगे, पढ़ेंगे, एक एक करके सारी थ्योरीज को पढ़ते हैं। तो पहला क्या है आपका, डोबेनियर ट्रेट्स है। तो देखो डोबेनियर ट्रेट्स साहब ने क्या बताया, ध्यान से सुनना बच्चा पार्टी। डोबेनियर साहब ने बताया अपने को कि क्या बताया कि मान लो तीन एलिमेंट हैं ए बी सी, ठीक है। उन्होंने क्या बोला कि जो फर्स्ट और थर्ड वाले एलिमेंट का आप एटॉमिक मास का क्या ले लेंगे, एवरेज ले लेंगे। क्या ले लेंगे, एटॉमिक मास का एवरेज ले लेंगे, है ना। क्या ले लिया, एवरेज। जैसे ही आप एवरेज लेंगे तो वो किसके बराबर होगा, वो बीच वाले एलिमेंट के एटॉमिक मास के बराबर होगा। एक बात ध्यान रखना बच्चा पार्टी, यहां पे जो अरेंजमेंट किया था वो increasing order of atomic mass के बेसिस पे अरेंजमेंट किया हुआ था। तो देखो यहां पे क्या हुआ, जैसे ही अब आपको क्या निकालना है, बी का एटॉमिक मास निकालना है, तो कैसे निकालेंगे आप, ए प्लस सी को क्या कर दें, एटॉमिक मास को एवरेज ले लेंगे, वो किसके एटॉमिक मास के बराबर होगा, बी के एटॉमिक मास के बराबर होगा।
जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू भी समझा देता हूँ। लिथियम ले लिया हमने, सोडियम ले लिया और हमने पोटेशियम ले लिया, ठीक है। अच्छा, लिथियम का कितना है एटॉमिक मास देखें तो लिथियम का एटॉमिक मास कितना होता है सेवन, है ना, और पोटेशियम का थर्टी नाइन। तो हमें अब सोडियम का निकालना है अकॉर्डिंग टू डोबेराइनर ट्रेड्स। देखो क्या होता है यहाँ पे, सेवन सोडियम का निकालना तो कैसे निकालना है, seven plus thirty nine divide by two, मतलब कितना आ गया ट्वेंटी थ्री आ गया। तो इस तरीके से आप क्या निकाल सकते हैं, आप मिडिल वाले, मिडिल वाले एलिमेंट का क्या निकाल सकते हैं, एटॉमिक मास निकाल सकते हैं। ये डोबेराइनर ने बताया। देखो इसको ट्रेड क्यों बोलते हैं, ट्रेड इसीलिए बोलते हैं, देखो क्या बनाते हैं, तीन तीन एलिमेंट के क्या बने, ग्रुप बनाए, और ये अप टू कितने एलिमेंट तक बनाना, नाइन एलिमेंट, मतलब अप टू मतलब इनके जो एलिमेंट थे नाइन थे, मतलब इनके सिंपली उस टाइम जो नोन थे उनके टाइम में सिर्फ और सिर्फ तीन ही ट्रेड नोन थे। वो कौन कौन से थे, जैसे आपका लिथियम सोडियम पोटेशियम हो गया, एक हो, एक है आपका कैल्शियम स्ट्रोंटियम बेरियम हो गया, है ना, एक हो गया आपका क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन हो गया। तो इस तरीके से वो अरेंज करते चले गए, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे लिखा हुआ भी है, he identify some groups having three elements each, so he called these group, these groups called triads. उन्हें क्या बोला, ट्रेड्स बोल रहे हैं। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। तो देखो ये आपके ट्रेड्स दिए हुए हैं जो कि मैंने भी बताए थे आपको, कौन कौन से, chlorine bromine iodine lithium sodium potassium, और आपका कौन सा हो गया, और आपका सिंपली हो गया कैल्शियम स्ट्रोंटियम बेरियम, ठीक है। अच्छा, ये सिर्फ नाइन एलिमेंट था कि वैलिड था, इसके बाद ये वैलिड नहीं था, ठीक है। तो अब हम जानते हैं न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स के बारे में। यदि न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स के बारे में हम बताएँ तो सिंपली देखो, आपको मैं एक बताता हूं बात यहाँ पे, फर्स्ट और एट्थ एलिमेंट, कौन सा एलिमेंट, फर्स्ट और एट्थ एलिमेंट की जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो क्या होती हैं, सेम होती हैं। अब बोलोगे सर ये कैसे भाई, कंफ्यूजन हो रहा है। अब देखो ये कैसे किस ऑर्डर में बताया, ये इन्होंने क्या किया, म्यूजिकल ऑर्डर में एलिमेंट को अरेंज कर दिया। कौन से म्यूजिकल ऑर्डर, जैसे बोले तो सा रे गा मा पा धा नी सा। तो मतलब जो फर्स्ट और जो एट्थ एलिमेंट है देख सकते हो, इनकी प्रॉपर्टीज क्या होंगी, सेम होंगी। क्या होंगी प्रॉपर्टीज, सेम होंगी। तो आई होप आपको यहाँ पे क्लियर हो रहा होगा। तो यहाँ पे जो अरेंजमेंट किया गया है वो कैसे किया गया, म्यूजिकल ऑर्डर में अरेंजमेंट किया हुआ है। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है, तो क्या लिखा हुआ है, if the element are arrange according to increasing atomic weight. किसके अकॉर्डिंग, एक बात ध्यान रखना यहाँ पे जो एलिमेंट का हम अरेंजमेंट कर रहे हैं वो तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही कर रहे हैं, increasing order of atomic weight, है ना, एटॉमिक वेट के इंक्रीजिंग ऑर्डर में कर रहे हैं अरेंज, ठीक है ना। अब क्या हो, those with similar physical and chemical properties occur, है ना, occur after each interval of seven element, मतलब ईच मतलब सेवन एलिमेंट के बाद एट्थ एलिमेंट जो आएगा तो उसकी प्रॉपर्टीज क्या होंगी, फर्स्ट और एट्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टीज सेम होंगी। जैसे देखो आप यहाँ पे सिंपली क्या देखो म्यूजिक चल रहा है और देखो ये क्या है, आपके एलिमेंट का अरेंजमेंट कर दिया हुआ है। I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से उन्होंने क्या किया, अरेंज किया हुआ है। तो लॉ ऑफ ऑक्टेव समझ लो यहाँ पे फिर से अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट अभी आता है क्वेश्चन यहाँ से। अब हम इसकी बात कर लेते हैं सिंपली किसकी, डीमेरिट्स या हम डिसएडवांटेजेस की बात कर लेते हैं। तो न्यूलैंड ने क्या किया, न्यूलैंड जो वैलिड था वो अप टू कैल्शियम तक ही वैलिड था, मतलब 20 एलिमेंट तक, ठीक है ना, या हम बोले एटॉमिक मास 40 तक ही क्या था, वैलिड था, है ना। ये सिर्फ लाइटर एलिमेंट के लिए ही वैलिड था, इसी, इसी लिख सकते हैं हम यहाँ पे दैट इज लाइटर एलिमेंट, ठीक है। हैवियर एलिमेंट के लिए क्या नहीं था, ये वैलिड नहीं था, ठीक है। और उस टाइम बच्चा पार्टी क्या था, ओनली एंड ओनली 56 एलिमेंट डिस्कवर हुए थे, और जो आपके न्यूलैंड साहब थे वो यही मानते थे कि 56 एलिमेंट ही नेचर में क्या होते हैं, एग्जिस्ट करते हैं। जो नए एलिमेंट होंगे डिस्कवर तो उनको वो क्या नहीं दे पाए, उसको, उसको वो वहां पे उनकी जो प्रॉपर्टीज थी लॉ ऑफ ऑक्टेव्स की वो क्या नहीं हुई, फिट नहीं बैठी, ठीक है ना, जिसकी वजह से है ना ये भी क्या हो गया, उनका एक डिसएडवांटेज हो गया। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ अभी है new element yet to be discovered could not fit in this table, वो भी इस टेबल में फिट नहीं हो पाए, ठीक है। अब ये देखो ये कहां तक, hold true only up to calcium तक, कहां तक ये वैलिड हुआ, सिर्फ और सिर्फ कैल्शियम तक ही वैलिड हुआ। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अब देखो नेक्स्ट हम पढ़ते हैं Mendeleev periodic table. He was very genius, ये बहुत ही जीनियस इंसान था, है ना। इसने बहुत कुछ उसी टाइम बता दिया था जो डिस्कवर भी नहीं हुए थे, जो एलिमेंट क्या नहीं हुए थे, डिस्कवर भी नहीं हुए थे। यदि यहाँ पे एक नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, क्या पूछा जाता है, मेंडलीव लॉ क्या है, तो मेंडलीव लॉ क्या है, सिंपली जो आपकी प्रॉपर्टीज हैं, क्या है, जो आपकी प्रॉपर्टीज हैं वो डिपेंड करेंगी किस पे, एटॉमिक मास पे। किस पे डिपेंड करती हैं, एटॉमिक मास पे। अब एक बात देखो यहां पे लिखा हुआ अभी है, the properties of element are periodic function of their atomic masses. किस पे करती हैं, एटॉमिक मासेस पे डिपेंड करती हैं। तो देखो ये कितना जीनियस था उस टाइम, यदि हम बात करें थोड़ी सी, यदि हम इनकी पॉइंट्स की बात कर लें, तो उसने क्या ये दो ब्लैंक ब्लॉक्स छोड़ दिए, है ना, क्यों छोड़ दिए? वो उसे पता था कि न्यू एलिमेंट क्या होंगे आपके, डिस्कवर होंगे। जब न्यू एलिमेंट डिस्कवर होंगे तो उनको क्या देनी होगी, पोजीशन देनी होगी। तो उसने ब्लॉक्स खाली छोड़ दिए थे जहाँ पे वो एलिमेंट आने थे। देखो उसको उसी टाइम पता था भाई ये एलिमेंट ये है और ये यहाँ पे प्लेस होगा। इतना जीनियस था, आप देख सकते हो। अच्छा, अब हम देखो यहाँ पे डीमेरिट्स की, मेरिट्स की बात कर रहा हूं, अब डीमेरिट्स की भी बात करूंगा, दोनों ही करूंगा, लेकिन उससे पहले थोड़े अपन पढ़ देते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। तो देखो क्या लिखा हुआ, left some blank spaces for element yet to be discovered. मतलब ये किसकी बात कर रहा है, जब डिस्कवर नहीं हुए तो उसके लिए क्या छोड़ दिया था उसने, ब्लैंक स्पेस छोड़ दिया था, उसे क्या बोलते हैं हम, उसको मेरिट्स बोल रहे हैं, ठीक है। अच्छा, अब उसने बहुत सारे, बहुत सारे एलिमेंट्स का क्या कर दिया था, एटॉमिक मासेस को करेक्ट कर दिया था। किसको करेक्ट कर दिया था, एटॉमिक मास को करेक्ट किया था, ठीक है। इतना क्लियर, जैसे लाइक गोल्ड और प्लेटिनम। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अब इसकी जब मेरिट्स हैं तो डीमेरिट्स भी होंगे, डीमेरिट्स बोले तो डिसएडवांटेजेस। डिसएडवांटेजेस क्या थे, देखो यहाँ पे, यहाँ पे सिंपली थे, ये क्या नहीं दे पाए, पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन को नहीं दे पाए। भाई सोचता रहा कि पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन को नहीं दे पाया, ठीक है ना। ये आइसोटोप्स है ना, किसको, आइसोटोप्स के भी क्या नहीं दे पाए, जगह ही नहीं दे पाए पीरियोडिक टेबल में, ठीक है। अच्छा, फिर और ये ना ही पीरियोडिसिटी, जो पीरियोडिसिटी होती है उसको भी क्या नहीं कर पाए, एक्सप्लेन नहीं कर पाए। देखो पीरियोडिसिटी का मतलब क्या होता है, एक आफ्टर सम इंटरवल टाइम, मतलब कुछ टाइम बाद क्या होने लगती है, प्रॉपर्टीज रिपीट होने लगती हैं, तो उसे क्या बोलते हैं, उसको अपन पीरियोडिसिटी बोलते हैं। जैसे डेली घड़ी में 12 बजना या आपका डेली स्कूल जाना, वो क्या आपकी पीरियोडिसिटी है। Same after some interval of time के बाद क्या हुआ, आपका रिपीटिशन होने लगेगा। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। एक और यहाँ पे डिसएडवांटेज था, यहाँ पे लेंथेनॉइड्स और एक्टिनॉइड्स, उनको भी क्या नहीं दे पाए, वो जगह नहीं दे पाए पीरियोडिक टेबल में। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है आपका, नेक्स्ट है आपके मोजले साहब आए, भाई मॉडर्न पीरियोडिक टेबल जिन्होंने बनाया, ठीक है ना। इन्होंने क्या किया, इन्होंने सिंपली किया, जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल था वो था सिंपली क्या था बच्चा पार्टी, देखो वो था जो आपके जो प्रॉपर्टीज हैं, जो आपकी प्रॉपर्टीज हैं वो किस पे डिपेंड करेंगी, वो सिर्फ और सिर्फ एटॉमिक नंबर पे डिपेंड करेंगी। किस पे करेंगी, एटॉमिक नंबर पे डिपेंड करेंगे। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ अब ये properties of element are a periodic function of their atomic number. मतलब किस पे डिपेंड करी, सारी की सारी प्रॉपर्टीज एटॉमिक नंबर पे डिपेंड कर रही। देखो ये इन्होंने कुछ नहीं किया, इन्होंने सिर्फ मेंडलीफ का ही सारा कॉन्सेप्ट उठाया। मेंडलीफ ने एटॉमिक मास पे किया तो इन्होंने क्या कर दिया, सिर्फ एटॉमिक नंबर के बेसिस पे पीरियोडिक टेबल को क्या कर दिया, अरेंज कर दिया। पूरे सारे एलिमेंट्स किस पे कर दिए, एटॉमिक नंबर पे की बेसिस पे अरेंज कर दिए। आई होप आपको यहाँ पे क्लियर होगा। तो अब मैं एक बात और बता देता हूँ यहाँ पे, जो आपके मॉडर्न पीरियोडिक टेबल थी, उन्होंने जब बनाया मोजले साहब ने, क्या मोजले साहब ने जब पीरियोडिक टेबल बनाई तो उन्होंने मेंडलीफ की तीनों बातों का ध्यान रखा। ठीक है, किसका ध्यान रखा, मेंडलीफ की तीनों बातों का ध्यान रखा। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे, है ना, मेंडलीफ की तीन बात, वो भी तीन बात क्या है, जनरली ड्रॉबैक्स पे ध्यान रखा। किसका, ड्रॉबैक्स का ध्यान रखा। जैसे मैं आपको समझाऊं यहाँ पे, सिंपली समझा सकता हूं, तो देखो जैसे हाइड्रोजन को मेंडलीफ जगह नहीं दे पाए, तो मोजले साहब ने टेंशन नहीं लिया, उन्होंने क्या किया, हाइड्रोजन को अलग ही प्लेस कर दिया, पीरियोडिक टेबल के बाहर प्लेस कर दिया। क्यों किया था, क्योंकि हाइड्रोजन जो था फर्स्ट ग्रुप एलिमेंट के साथ भी क्या कर रहा था, प्रॉपर्टी रिसेंबल कर रहा था, और सेवनटीन्थ ग्रुप के एलिमेंट के साथ भी प्रॉपर्टी जो क्या कर रहा था, रिसेंबल्स कर रहा था। तो उन्होंने उसकी हेडेक नहीं ली, उन्होंने क्या कर दिया, अलग ही उसको अरेंज कर दिया। इसी तरीके से लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड को भी वो जगह ही नहीं दे पाए थे मेंडलीफ साहब, तो इन्होंने क्या किया, लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड को कहां रख दिया, इन्होंने पीरियोडिक टेबल के बाहर जगह दे दी। उन्होंने पीरियोडिक टेबल में जगह नहीं बना पाए तो उन्होंने सिंपली उसको बाहर अरेंज कर दिया। तो आई होप आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अच्छा, एक बात और बता दूं मैं यहाँ पे, यहाँ पे सिंपली जो आपके वर्टिकल कॉलम्स थे, क्या थे, वर्टिकल कॉलम्स थे, उनको बोल रहे थे सिंपली ग्रुप्स, है ना, ग्रुप्स। और जो हॉरिजॉन्टल कॉलम्स थे उनको बोल रहे थे सिंपली क्या बोलो, उनको बोल रहे थे पीरियड। या हम इस तरीके से भी बोल सकते हैं, लेफ्ट टू राइट क्या बोल रहे हैं, पीरियड, और टॉप टू बॉटम क्या बोल रहे हैं, ग्रुप बोल रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है, ग्रुप भी लिखा है, इंपॉर्टेंस ऑफ ग्रुप क्या है यहाँ पे, तो इंपॉर्टेंस ऑफ ग्रुप बोले तो देखो बेटा, जो आपने ग्रुप में एलिमेंट को अरेंज किया, जैसे lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, है ना, इनके जो बैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे, क्या होंगे, बैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम ही होंगे, है ना। मतलब बैलेंस जनरली देखा जाए तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बेसिस पे इन्होंने अरेंज किया, या आप हायर क्लासेस में पढ़ोगे, अभी आप इतना याद रख लो, बैलेंस इलेक्ट्रॉन में क्या होंगे, जो बैलेंस सेल में जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो सिंपली, सिंपली सेम होंगे, क्या होंगे, सेम होंगे। तो आप जैसे लिथियम का मैं करके दिखाऊं, देखो लिथियम का एटॉमिक नंबर थ्री होता है टू कॉमा वन, है ना। सोडियम का देखो, सोडियम का करें तो क्या हुआ यहाँ पे two comma eight comma one, atomic number तो इंक्रीज हो रहा है, लेकिन बैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन क्या देखो सेम है, देखो यहाँ भी वन है और यहाँ भी क्या आपका बैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम है। तो आई होप आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो लिखा हुआ भी है, groups in the periodic table signify an identical outer shell electronic configuration. Outer shell के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, सेम है, ठीक है ना। अच्छा, अब जैसे जैसे टॉप टू बॉटम आ रहे हो तो नंबर ऑफ सेल्स देखो क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, क्या हो रही है, number of shells, number of shells इंक्रीज हो रही है। तो आई होप आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अच्छा, अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, element have same number of valence electron. क्या होना चाहिए ग्रुप में, एलिमेंट के जो सेम नंबर ऑफ, जो आपके ग्रुप, एक ग्रुप में जब एलिमेंट्स हैं उनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, ठीक है ना। अब देखो, लेकिन वो क्या करेंगे, number of shells different contain करेंगे, ऐसा नहीं सेल्स सेम नहीं होंगी, जो सेल्स होंगी वो क्या होंगी, डिफरेंट सेल्स होंगी, है ना। लिथियम में अलग होंगी, जो लिथियम में देखा जाए तो आप देख सकते हो टू कॉमा वन दो सेल्स हैं, और सोडियम में देखा जाए तो कितनी है shells, two comma eight comma one, three shells हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। अच्छा, अब बात आती है पीरियड की। तो पीरियड किसे बोलेंगे, तो सिंपली बात बताएँ, जैसे जैसे आप left to right, left to right जाओगे, है ना, तो क्या होगा, एक एक सेल्स वही होगी, एक एक इलेक्ट्रॉन भी बढ़ता चला जाएगा। क्या चलता बढ़ता चला जाएगा, एक एक प्रोटॉन बढ़ेगा तो एक एक इलेक्ट्रॉन भी बढ़ता चला जाएगा, किसमें, वो भी आउटर मोस्ट सेल में। तो आई होप आपको यहाँ पे क्लियर हो रहा है। जो लिखा हुआ है the number of valence shell electron increases by one unit as the atomic number increases by one unit. जैसे जैसे एक एक एटॉमिक नंबर बढ़ता जाएगा और एक एक इलेक्ट्रॉन भी बढ़ता हुआ चला जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब क्या बोल रहा है, atoms of different element with the same number of occupied shells are placed the same period. जो आपकी जितनी नंबर ऑफ ऑक्यूपाइड सेल्स होंगी, है ना, वो सेम ही होंगी। सेम बोले तो मतलब आप सेम पीरियड में रखो। जैसे मान लो टू सेल्स आई, लिथियम और बेरिलियम ले लिया, बेरिलियम का कितना होता है चार, टू कॉमा टू, इसका कितना होता है, इसका टू कॉमा वन। तो जितनी भी आपकी सेल्स फिल्ड होंगी सेल्स के आधार पे, ठीक है ना, तो दो सेल्स हैं, दो सेल यहाँ भी, तो ये ना सेम पीरियड में रखा जाएगा। कहाँ रखा जाएगा, सेम पीरियड में रखा जाएगा। तो आई होप आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अच्छा, अब देखो, अब हम बात करते हैं यहाँ पे सिंपली किसकी, ट्रेंड्स की बात कर लेते हैं। ट्रेंड्स में सबसे पहले आया आपका एग्जाम्पल बैलेंसी का। तो देखो बैलेंसी कैसे किसे बोलते हैं, आपको बताना जो आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन है, क्या है, आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन है, वही उसकी क्या है, बैलेंसी। या लास्ट इलेक्ट्रॉन में जो आपके क्या है इलेक्ट्रॉन है, उसे क्या बोल रहे हैं, बैलेंसी। या हम ऐसे समझ सकते हैं जो कंबाइनिंग कैपेसिटी ऑफ एलिमेंट है ना, इज कॉल्ड बैलेंस, उसे क्या बोलते हैं हम, बैलेंसी बोलते हैं। एक बात ध्यान रखना, यहाँ पे अब बैलेंसी हम उसे बोलेंगे, तो चलो मैंने सिंपली बोल दिया आउटर मोस्ट सेल के इलेक्ट्रॉन या बैलेंस सेल में जो इलेक्ट्रॉन होंगे वही क्या शो करेंगे, बैलेंसी को शो करेंगे, है ना, बैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन। लेकिन एक मैं इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं यहाँ पे, वो चीज कंडीशन होती है, यदि आउटर मोस्ट सेल में एक से चार तक इलेक्ट्रॉन है, एक से चार तक, तब तो उसकी वैलेंसी वही रहेगी, है ना। यदि एक इलेक्ट्रॉन आया तो एक वैलेंसी, दो आया तो दो वैलेंसी, तीन आया तो तीन वैलेंसी, चार आया तो चार वैलेंसी, है ना। अच्छा, यदि चार से ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स हुए, है ना, चार से ज्यादा इलेक्ट्रॉन, पांच छह सात, तब वैलेंसी कैसे निकालोगे? तब आप सिंपली वैलेंसी निकालोगे eight minus valence electron, valence electron. I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। जैसे नाइट्रोजन ले लिया, नाइट्रोजन का क्या होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू कॉमा फाइव, तो आउटर मोस्ट सेल में कितने हैं, पांच इलेक्ट्रॉन। अच्छा, तो वैलेंसी निकालना हो तो कैसे निकालोगे आप? तब वैलेंसी निकालोगे एट माइनस फाइव, मतलब कितना हो गया, थ्री हो गया। तो I hope आप इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। अच्छा, एक और बात ध्यान रखना, यदि ग्रुप में जब आप आओगे टॉप टू बॉटम, ठीक है ना, जब टॉप टू बॉटम आओगे तो बैलेंसी क्या रहेगी, सेम रहेगी, है ना। लेफ्ट टू राइट जाने पे क्या होता है, फर्स्ट तो पहले तो स्टार्टिंग में क्या होगी, बैलेंसी इंक्रीज करेगी, और थोड़े टाइम बाद, है ना, आफ्टर सम टाइम बाद तो बैलेंसी क्या होगी, डिक्रीज होगी। First increase then decrease, then decrease. तो आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं। तो पहले बैलेंसी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, उसके बाद क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। देखो बच्चा पार्टी, बहुत ध्यान से समझना भाई, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे। अच्छा, अब देखो, अब हमसे बात आ रही है एटॉमिक रेडियस की बात कर रहा है। एटॉमिक रेडियस बोले तो किसे बोलते हैं? तो एटॉमिक रेडियस बोलते हैं न्यूक्लियस से, सिंपली न्यूक्लियस से आउटर मोस्ट सेल की डिस्टेंस को, आउटर मोस्ट सेल की डिस्टेंस को, है ना, डिस्टेंस, यहां पे मैं न्यूक्लियस लिख देता हूं, है ना, न्यूक्लियस से आउटर मोस्ट सेल की डिस्टेंस को ही क्या बोलते हैं अपन, एटॉमिक रेडियस बोलते हैं, एटॉमिक रेडियस। तो I hope आपको यहां पे क्लियर हो गया होगा। अब देखो, अब देखो अब क्या होगा, ये बात हो गई, इतनी क्लियर हो गई। अब हम देखते हैं एटॉमिक रेडियस का वेरिएशन पीरियड में क्या होता है। तो देखो पीरियड में क्या होता है, अब एक बात ध्यान सुनना, जब आप लेफ्ट टू राइट जाएंगे, कहां जाएंगे, left to right, left to right period में जा रहे हैं। अब क्या होगा यहां पे, तो क्या होता है आपको पता है, नम, ये मान लो न्यूक्लियस है, ये आपकी आउटर मोस्ट सेल है, ठीक है। अच्छा, एक एक इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा तो एक एक प्रोटॉन भी बढ़ेगा, एक एक इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा तो एक एक प्रोटॉन भी बढ़ेगा। तो एक बात बताना सिंपली, जब एक एक इलेक्ट्रॉन और एक एक प्रोटॉन बढ़ा तो न्यूक्लियर चार्ज क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। जब न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज हो रहा है तो मतलब हम बोल सकते हैं यहाँ पे अट्रैक्शन क्या होगा दोनों के बीच में, बोलो अट्रैक्शन ज्यादा होगा, है ना। जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ेगा तो साइज क्या होगा, कम होगा। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पे लेफ्ट टू राइट जाने पे क्या हो रहा है, साइज आपका डिक्रीज करता है। क्यों करता है? क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है, इंक्रीज होता है। अब इतना क्लियर हो गया, क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन न्यूक्लियस और आउटर मोस्ट सेल के बीच में बढ़ रहा है। जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ेगा तो साइज क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। तो I hope यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा। एटॉमिक साइज बोलें या हम एटॉमिक रेडियस भी बोल सकते हैं, ऐसा नहीं है तो एटॉमिक साइज किस पे डिपेंड करता है, एटॉमिक रेडियस पे ही डिपेंड करता है। तो लेफ्ट टू राइट जाने पे एटॉमिक रेडियस क्या होती है, डिक्रीज होती है। भाई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखो आप यहाँ पे डायग्राम से भी समझ सकते हैं। देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, सिंपली आप डायग्राम देख रहे हो तो देखो लेफ्ट टू राइट जा रहे हो, साइज क्या होता जा रहा है, देखो छोटा होता जा रहा है, देखो आप देख सकते हो रेड रेड देखो कम होता चला जा रहा है। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अच्छा, अब बात आ रही है यहाँ पे, अब हम बात कर रहे हैं कि क्यों हो रहा है, इसका देखो रीजन भी लिखा हुआ है यहाँ पे। यदि रीजन देखोगे तो क्या लिखा हुआ, this is due to increase in nuclear charge which tends to pull the electrons closer to the nucleus, है ना। मतलब क्या हो रहा है, देखो जब न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है और न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है न्यूक्लियस और आउटर मोस्ट सेल के बीच में, तो क्या हो रहा है, सिंपली साइज क्या हो रहा है, छोटा हो रहा है, साइज छोटा हो रहा है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप समझ रहे हो। तो वही रीजन लिखा हुआ है कि न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है तो reduces the size of the atom, मतलब रिड्यूस हो रहा है साइज किसका, एटम का। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो सिंपल भाषा में यदि हम बोले यहाँ पे, तो सिंपली मैं लिख देता हूं, देखो बच्चा पार्टी, तो यहाँ पे लेफ्ट टू राइट जा रहे हो, है ना, लेफ्ट टू राइट जाने पे न्यूक्लियर चार्ज, मैं बहुत ध्यान से इसलिए बता रहा हूं, इस पे ज्यादा गौर दे रहा हूं, इंक्रीज होगा, है ना। और जब न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होगा तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे तो साइज क्या होगा, डिक्रीज होगा, या एटॉमिक रेडियस बोलते हैं, एटॉमिक रेडियस। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अच्छा, अब देखो, अब हम बात कर रहे हैं एटॉमिक रेडियस का क्या वेरिएशन आएगा किसमें, ग्रुप में आने पे। तो देखो ग्रुप में आने पे क्या होता है, जब आप टॉप टू बॉटम आते हो, ध्यान से सुनना, ग्रुप में या हम टॉप टू बॉटम बोलें या इन ग्रुप बोलें, तो ग्रुप में आते हो तो क्या होता है, एटॉमिक रेडियस या एटॉमिक साइज क्या होता है, बढ़ता है। अब बोलोगे सर कैसे बढ़ता है भाई, एटॉमिक रेडियस क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि नंबर ऑफ सेल्स क्या होती है, number of shells इंक्रीज होती है बहुत तेजी से, जैसे दो आठ अठारह अठारह बत्तीस, ठीक, इस तरीके से। तो देख सकते हो आप यहाँ पे देखो इस तरीके से सेल्स बढ़ती चली जानी, और जब सेल्स बढ़ेंगी तो क्या होगा बताओ, साइज बढ़ेगा, है ना, साइज बढ़ेगा, है ना। अच्छा एक बात और ध्यान रखना, जब टॉप टू बॉटम आए तो नंबर ऑफ सेल्स बढ़ रही है तो न्यूक्लियर चार्ज भी क्या हो रहा है, कम हो रहा है। यदि आपसे न्यूक्लियर चार्ज का भी ऑर्डर पूछा जाए तो आप बोलोगे न्यूक्लियर चार्ज क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो देखो आप यहाँ पे सिंपली एग्जाम्पल के थ्रू भी समझ सकते हैं। देखो यहाँ पे नंबर ऑफ सेल्स क्या होती जा रही है, इंक्रीज होती जा रही है। तो देखो आप सिंपली देखो यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक क्या था, यदि आप देखोगे इतनी डिस्टेंस थी, अब देखो डिस्टेंस बढ़ गई, अब देखो और डिस्टेंस बढ़ गई। तो देखो जब डिस्टेंस एटॉमिक रेडियस, न्यूक्लियस और आउटर मोस्ट सेल की डिस्टेंस बढ़ती जा रही है तो एटॉमिक रेडियस क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है। तो आई होप आपको यहाँ पे क्लियर हो रहा होगा। तो टॉप टू बॉटम आने पे एटॉमिक रेडियस बढ़ेगी, ठीक है ना, तो एटॉमिक रेडियस इंक्रीज हो रही है। देखो कितना आसान है, इस पे क्वेश्चन बनता है, है ना, इस पे क्वेश्चन बनता है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देख लेना भैया, ठीक है। अब देखो लिखा हुआ अभी है यहाँ पे, क्या लिखा हुआ है देखो, reason this increases the distance between the outermost electron and the nucleus so that the atomic size increases in spite of the increase in the nuclear charge, है ना। अच्छा इतना क्लियर चबाटी, आगे बढ़ते हैं। अब बात आ रही है यहाँ पे सिंपली मेटालिक करेक्टर और नॉन मेटालिक करेक्टर। देखो मेटालिक करेक्टर कैसे बोलेंगे, नॉन मेटालिक करेक्टर कैसे निकालेंगे, इन सब की हम बात कर लेते हैं। तो देखो अब मैं बात बता दूँ सिंपली, मेटल किसे बोलते हैं, जो आसानी से इलेक्ट्रॉन का क्या कर दे, लॉस कर दे, उसे क्या, वही उतनी अच्छी मेटल है, ठीक है। अच्छा या है ना, नॉन मेटल किसे बोलेंगे, जो आसानी से इलेक्ट्रॉन को क्या कर ले, गेन कर ले, उसे क्या बोलेंगे, नॉन मेटल बोलेंगे। तो आई होप आपको यहाँ पे क्लियर होगा मेटल किसे बोलेंगे और नॉन मेटल किसे बोलेंगे। अच्छा अब यहाँ पे पूछा जाता है कि ट्रेंड्स में क्या होता है, है ना। यदि हम बात करें यहाँ पे मेटल्स कैसे बोलेंगे, नॉन मेटल्स कैसे बोलेंगे, एक मेटलॉइड भी होता है, है ना। तो मेटल कैसे बोलते हैं, जो आसानी से इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा उसे मेटल बोलेंगे, नॉन मेटल जो गेन करेगा। और मेटलॉइड किसे बोलते हैं, मेटलॉइड किसे बोलते हैं, जो मेटल्स और नॉन मेटल्स दोनों की प्रॉपर्टीज को शो करेगा, उसे क्या बोलते हैं हम, मेटलॉइड्स बोलते हैं। तो आई होप आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अच्छा अब एक बात बताता हूँ यहाँ पे, अब हम यहाँ पे यदि इनके ट्रेंड देखें, यदि टॉप टू बॉटम आए ग्रुप में बात करें, समझ लेना यहाँ पे, मैं यहीं पे समझा देता हूँ। तो जब ग्रुप में हम बात करते हैं मेटालिक करेक्टर की, तो ग्रुप में मेटालिक करेक्टर इंक्रीज होता है। अब बोलोगे सर कैसे मेटालिक करेक्टर इंक्रीज होता है? देखो बेटा क्या होगा, साइज बढ़ेगा, है ना, साइज बढ़ेगा मतलब एटॉमिक रेडियस बढ़ेगी, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा, न्यूक्लियस, जो न्यूक्लियर चार्ज हो वो कम होगा, ठीक है ना। एटॉमिक रेडियस बढ़ेगा तो वो आसानी से क्या कर देगा, आसानी से इलेक्ट्रॉन को लॉस कर देगा, और जितनी आसानी से इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा वो उतनी अच्छी क्या होगी, मेटल होगी, ठीक है। या हम ऐसे बोल सकते हैं उतनी ही ज्यादा क्या हुआ, इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर आएगा, क्यों, जो आसानी से इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा, जैसे मान लो सोडियम है, सोडियम ने इलेक्ट्रॉन का लॉस किया, Na plus plus electron, तो जब इलेक्ट्रॉन को लॉस किया तो उस पर क्या आ रहा है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव। तो हम बोल सकते हैं जितनी आसानी से इलेक्ट्रॉन का लॉस करेगी वो उतनी अच्छी मेटल है, या फिर उतना ही अच्छा क्या है उसमें इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर है। तो मतलब टॉप टू बॉटम आओगे तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर भी बढ़ेगा, प्लस क्या हुआ, मेटालिक करेक्टर भी बढ़ेगा। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। अच्छा, अब आपको मान लो लेफ्ट टू राइट जाना हो, ध्यान से समझना, इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर बढ़ गया, ठीक है ना। अच्छा, अब जब लेफ्ट टू राइट जाओगे तब क्या होगा, तब सिंपली आपका क्या होगा, देखो साइज क्या होगा, एटॉमिक रेडियस क्या होगी, बोलो, डिक्रीज होगी। और जब एटॉमिक रेडियस डिक्रीज होगी तो आपको पता है यहाँ पे सिंपली क्यों डिक्रीज होगी, क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होगा। जब न्यूक्लियर चार्ज है, देखो जैसे मान लो न्यूक्लियर चार्ज है, बहुत स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर चार्ज है, तो वो आसानी से इलेक्ट्रॉन को क्या नहीं कर पाएगा, लॉस नहीं कर पाएगा। क्या नहीं कर पाएगा, आसानी से यदि आप देखोगे इलेक्ट्रॉन का लॉस नहीं करेगा। जब आसानी से इलेक्ट्रॉन को लॉस नहीं करेगा, है ना, तो आप समझ सकते हैं उस पर मतलब क्या नहीं आएगा, इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर नहीं आएगा। तो आप समझ सकते हैं कि लेफ्ट टू राइट जाने पे इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर भी डिक्रीज करेगा और मेटालिक करेक्टर भी क्या होगा, डिक्रीज करेगा। तो इंक्रीज क्या करेगा, यदि इंक्रीज करने की बात आए तो नॉन मेटालिक करेक्टर इंक्रीज करेगा। नॉन मेटालिक करेक्टर इंक्रीज क्यों करेगा, क्योंकि वो आसानी से इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है ना। मेटालिक करेक्टर डिक्रीज करेगा, क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। अच्छा, जो मेटालिक करेक्टर का ऑर्डर होगा उसके जस्ट अपोजिट क्या होगा, नॉन मेटालिक करेक्टर का ऑर्डर। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो लिखा हुआ अभी the opposite tendency of metallic character is called non metallic character. Just opposite tendency को क्या बोलते हैं अपन, नॉन मेटालिक करेक्टर बोलते हैं। तो देखो आप यहाँ पे उसी तरीके से लिखा हुआ अभी मेटालिक करेक्टर ग्रुप में कैसे वेरी करता है ये मैंने बता दिया है। तो मैं देखो एक बार पढ़ देता हूँ, बता देता हूँ। Down the group the effective nuclear charge experience by valence electron is decreasing. मैंने ही बताया था जब डाउन द ग्रुप आ रहे हो तो क्या हो रहा है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। अच्छा, तो अब आपको देखो because the outermost electron are further away from the nucleus, तो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन क्या है, दूर है न्यूक्लियस से, और जितनी ज्यादा न्यूक्लियस से दूरियाँ होंगी वो उतनी आसानी से क्या कर देगा, इलेक्ट्रॉन का लॉस कर देगा। जैसे कि देखो मैं एक बात बताता हूं, आप घर से जितना दूर होते हो, है ना, तो उतनी डर खत्म रहता है ना भाई, पेरेंट्स नहीं, कोई टोकने वाला नहीं, कोई रोकने वाला नहीं, उतनी आसानी से आप मूव करते हो, है ना। और घर में आ जाते हो तो मम्मी ने बोला नहीं ऐसे ही करोगे, पापा ने बोला पिटाई लगाऊँगा ऐसे करोगे, तो उस तरीके से आप क्या हो जाते हो, क्या हो गया, सिंपली समझ लो ना, आपको फ्रीडम नहीं मिलता, you are like electron, ऐसे समझ लो, है ना। जब आप दूर दूर होगे तो जब दूर होगे तो डिस्टेंस बढ़ेगा, डिस्टेंस बढ़ेगा तो क्या होगा, न्यूक्लियर चार्ज भी कम हो जाएगा। पेरेंट्स के पेरेंट्स आपके मान लो न्यूक्लियस हैं और आप क्या हो, इलेक्ट्रॉन हो, तो इस तरीके से भी आप समझ सकते हैं। अच्छा बच्चा पार्टी, अब देखो आपको देखो यहाँ पे इस तरीके से लिखा हुआ है, देखो नॉन मेटालिक करेक्टर इंक्रीज हो रहा है और मेटालिक करेक्टर क्या हो रहा है, यहाँ पे देखो इंक्रीज इंक्रीज हो रहा है टॉप टू बॉटम, है ना। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे मेटालिक करेक्टर और नॉन मेटालिक करेक्टर। मैंने बहुत अच्छे से बता दिया भाई बच्चा। देखो यदि आपको कहीं प्रॉब्लम आया तो आप उस वीडियो को बार बार देखें जब तक कि क्लियर ना हो जाए, ठीक है। अच्छा अब अपन देखते हैं क्वेश्चंस, वो भी ये कब आया है, बोर्ड में क्वेश्चन आया हुआ है और जो कि किस कब का 2020 में क्वेश्चन ये पूछा गया था। कब पूछा गया था, 2020 में पूछा गया। देखो बच्चा पार्टी, हम लोगों ने भी पीवाईक्यू रिकॉर्ड किए हुए हैं, सारे के सारे आप लोगों के लिए ही हैं। तो आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में क्या दी हुई है, लिंक दी हुई है, आप उस पर क्लिक करें और आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं, वो भी सिर्फ टेन रुपीज पर चैप्टर। चलो अपन देखते हैं यहाँ पे पीवाईक्यू के बारे में समझते हैं। तो देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पे एक टेबल दे दी गई है, यहाँ पे ए बी सी उन्होंने अरेंज कर दिया है, ठीक है ना, ए बी सी अरेंज कर दिया। अच्छा अब देखो, अब यहाँ पे अब आपको क्या बताना, कुछ आपको यहाँ पे क्वेश्चन दे दिए बना के, उनको आपका, उनको आपको क्या देना, आंसर देना है। तो देखो कैसे देंगे आप, सिंपली समझना, write formula of compound form between, उन्होंने उन्होंने फॉर्मूला ऑफ कंपाउंड पूछा बी एंड ए के बीच में। देखो सबसे पहले समझो बी कहाँ है, बी ग्रुप वन में है, ठीक है ना। अब एक दो ध्यान रखना, अब मैं एक दो बातें बता देता हूं इंपॉर्टेंट, एक दो बातें तो क्वेश्चन के थ्रू। क्यों मैं क्वेश्चन लाया हूं, क्योंकि आपके थोड़े से कॉन्सेप्ट क्लियर भी हो जाएँगे अच्छे से और आपको पता भी लग जाएगा। तो देखो मैं क्या बताने वाला हूं, जो आपका ग्रुप नंबर कैसे निकालोगे, ग्रुप नंबर निकालने का तरीका समझ लेना। यदि मान लो आपके बैलेंस इलेक्ट्रॉन में एक और दो इलेक्ट्रॉन है, समझ लेना, बैलेंस इलेक्ट्रॉन में एक और दो इलेक्ट्रॉन है, तब तो उसका ग्रुप नंबर क्या रहेगा, एक या दो ही रहेगा, सेम रहेगा, ठीक है ना। अब यदि दो से ज्यादा, मतलब तीन या तीन से ज्यादा ग्रुप नंबर आ रहा है, सॉरी बैलेंस इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, क्या आ रहे हैं, तीन या तीन से ज्यादा बैलेंस इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, तब आप क्या करेंगे, आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ करना टेन प्लस बैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो उससे क्या आ जाएगा आपका, उससे आपका आ जाएगा सिंपली ग्रुप नंबर आ जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप एल्यूमिनियम है, है ना, एल्यूमिनियम का आप करो, क्या करना है आपको, सिंपली आप यहाँ पे आप इसका क्या करो, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करो, two comma eight comma three, तीन है, ठीक है। अब हम इसका ग्रुप नंबर बताना, तो कैसे बताओ, टेन बैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है तीन, टेन प्लस थ्री मतलब क्या हो गया थर्टीन। तो आई होप आपको यहाँ पे ग्रुप नंबर निकालना आ जाएगा इस तरीके से। अब देखो, अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, जब आपको पोजीशन दी गई है, तीन एलिमेंट दे दी ए बी सी, और आपने ए बी को क्या रखा, बी ग्रुप वन में, जब ग्रुप वन में मतलब इतना तो क्लियर हो गया, उसके बैलेंस इलेक्ट्रॉन भी क्या होंगे, बोलो वन ही होंगे, मतलब उसकी बैलेंसी क्या होगी, उसकी यदि बैलेंसी की बात करें वो भी क्या होगी, वन होगी, ठीक है। अच्छा, अब ए की बात कर रहा है, ए क्या है सेवनटीन, ठीक है ना। जब ए सेवनटीन है, देखो मुझे तो पता है, हमें क्या भाई हम लोग पढ़ाते हैं तो हमें पता है इतना कि क्या बी जो आपका ए है ये मेटल है और ये क्या आपका नॉन मेटल है, इतना तो हमें पता है। लेकिन आपको जब ये तब पता चलेगा जब आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाए, तो आपको दिखेगा कि ये मेटल है ये नॉन मेटल है, ठीक है ना, इस तरीके से। अच्छा, अब आपको अरेंज करना है इसको, यहाँ पे बी लिख दिया, यहाँ पे ए, ए में क्या है, ए में सेवनटीन है, देखो सेवनटीन क्या दे दिया, इसका ग्रुप नंबर दे दिया, समझना यहाँ पे। अब यदि मान लो बैलेंस इलेक्ट्रॉन निकालना, आप फॉर्मूला लगाओ भाई, तो ग्रुप नंबर कितना है सेवनटीन दिया गया, ग्रुप नंबर इक्वल टू the ten plus valence electron, है ना, मतलब आप देख सकते हो seventeen equal to ten plus valence electron, समझ लो अच्छे से, ठीक है ना। अच्छा, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, बैलेंस इलेक्ट्रॉन हो जाएगा सिंपली आपका बैलेंस इलेक्ट्रॉन आ जाएगा कितना, सेवन आ जाएगा, ठीक है। सेवनटीन माइनस टेन करोगे तो क्या आएगा, सेवन आएगा। अच्छा, अब क्या पूछा जाएगा आपको यहाँ पे, सेवन आ गया, अब आपको कुछ नहीं करना है, अब आपको बैलेंस ही निकालनी है। हमने बताया था अभी कुछ देर पहले, यदि यदि आपको पता हो कि एक से, यदि आउटर मोस्ट सेल में एक से चार तक इलेक्ट्रॉन है बैलेंस सेल में, तब तो उसकी बैलेंसी सेम रहेगी, लेकिन यदि पांच छह सात है तब बैलेंसी कैसे निकालते हैं, तब अपन बैलेंसी निकालते हैं सिंपली, देखो बैलेंसी निकालते हैं एट माइनस, समझ लो बच्चा पार्टी में बहुत डिटेल में बता रहा हूं अच्छे से, पूरा लाइन टू लाइन देखना, एट माइनस बैलेंस इलेक्ट्रॉन है ना, मतलब एट माइनस बैलेंस इलेक्ट्रॉन बोले तो यहां पे आप कर सकते हो एट माइनस कितने बैलेंस इलेक्ट्रॉन है सेवन, तो कितना आ गया वन बैलेंस इसकी भी आ गई, ठीक है। आप इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आपको क्या करना है, अब आपको फॉर्मूला ऑफ द कंपाउंड बनाना है। तो देखो बी की बैलेंसी कितनी है, यदि बी की बैलेंसी देखो तो एक है, है ना। अच्छा, ए की बैलेंसी कितनी है, ए की बैलेंसी देखा जाए तो क्या है, ए की बैलेंसी आपकी आ जाएगी सिंपली वन वो भी आ जाएगी। अब आपको क्या करना है, सिंपली आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। देखो इस तरीके से जैसे ही आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिल जाएगा आपको, बी ए कंपाउंड मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा, इसको बहुत से लोग अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिख देते हैं, है ना, क्या लिख देते हैं, ए बी कंपाउंड भी लिख देते हैं, आपके सॉल्यूशंस में लिखा होगा। लेकिन एक बात मैं बता दूं, आप जब आप हायर क्लासेस में जाएँगे तो एक बात ध्यान रखना, जो इलेक्ट्रॉन को लॉस, जो कटायन होता है वो कटायन हमेशा कहाँ आता है, यहाँ पहले कटायन लिखा जाएगा और बाद में एनायन लिखा जाएगा, इस तरीके से, है ना, याद रखना इस बात को। एन ए सी एल लिखा जाएगा, सी एल एन ए कभी नहीं लिखा जाएगा। तो इस बात को मैं बता दे रहा हूँ यहाँ पे थोड़ा नॉलेज के लिए, तो इस बात को ध्यान रखना। अभी आप याद रख सकते हो, आप बी ए बी लिखोगे तब भी सही है और ए बी भी लिखोगे तब भी सही है, अब वो डिपेंड करता है, ठीक है ना। अच्छा, अब देखो आगे बढ़ते हैं, अब देखो आगे बढ़ते हैं तो अब हमें पूछ रहा है बी एंड सी के बीच में कंपाउंड। तो देखो बी एंड सी के बीच में जब पूछ रहा है यहाँ पे, तो देखो यहाँ पे क्या बी की वैलेंसी हमें पता है, बी की वैलेंसी कितनी है वन, और सी की वैलेंसी कितनी है, सी की वैलेंसी निकाल लेते हैं। ग्रुप नंबर कितना दिया हुआ है बच्चा पार्टी, ग्रुप नंबर दिया हुआ है सिंपली सिक्सटीन। तो देखो कैसे निकालोगे, अब आपको पता है कैसे निकालना है आपको, sixteen minus ten equal to valence electron, मैंने डायरेक्ट फॉर्मूला लगा दिया यही वाला, ठीक है ना। बैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना आ जाएगा आपका, जो बैलेंस इलेक्ट्रॉन आएँगे सिंपली वो कितने आएँगे, वो आएँगे सिंपली सिक्स, ठीक है। तो आप बैलेंसी कैसे निकालोगे, अब सिंपली आप बैलेंसी कैसे निकालोगे, एट माइनस सिक्स, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा टू हो जाएगा, तो बैलेंसी क्या हो जाएगी टू हो जाएगी। तो देखो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा आंसर, बी टू सी आ जाएगा। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर होगा, देखो बी टू सी दिया होगा, ठीक है। अच्छा, अब क्या बोला, is any of the three element a metal, give reason to justify your answer. अब ये बोला इसमें से कौन सी मेटल है, देखो हमने पहले बोला था हमें तो पता है, अब आपको देखो कैसे समझाते हैं। मेटल जो है आपकी बी है, बोलोगे सर आपको कैसे पता, देखो हमने पहले बताया था भाई ग्रुप वन के एलिमेंट क्या है, देखो आसान एक इलेक्ट्रॉन है, यदि अब एक इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट सेल में और आपको पता है आसानी से क्या कर देगा, इजीली, इजीली इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देगा, डोनेट बोले तो या लॉस कर देगा, क्या कर देगा, लॉस कर देगा, यहाँ सिंपली कह दो लॉस कर देगा। जब इलेक्ट्रॉन का लॉस कर देगा इजीली तो उसमें क्या इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर आएगा, और इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर आएगा तो वो क्या होगा, उतनी अच्छी मेटल होगी। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा बच्चा पार्टी। अच्छा, एक क्वेश्चन और दिखा देता हूं करके आपको, क्वेश्चन नंबर दूसरा भी कर लेते हैं जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी में पूछा गया था। देखो ये दूसरा, यदि देखो आपको पीवाईक्यू खरीदना है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, तो डिस्क्रिप्शन में क्या दी हुई है, लिंक दिया हुआ है, आप वहां से परचेज कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पे बोल रहा है, समझना ध्यान से बहुत गौर से, ये बोल रहा है तीन element X Y and Z, and Z दे दिए, इसके एटॉमिक नंबर इसका सेवन है, इसका एट है, इसका नाइन है, ठीक है। अच्छा, अब हमें क्या पूछा है यहाँ पे, एटॉमिक रेडियस की ऑर्डर पूछा। तो हमें एक बात तो पता है, जब आपको एक एक नंबर बढ़ रहा है, है ना, एक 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 एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है, मतलब आपका क्या है, पीरियड में दिए होंगे सेवन एट नाइन। तो यदि यहाँ पे डिक्रीजिंग ऑर्डर में पूछा जाए एटॉमिक रेडियस, तो सबसे ज्यादा एटॉमिक रेडियस किसकी होगी, सेवन वाले की, उससे कम एट वाले की, उससे कम नाइन वाले की। यदि हम लिखें तो एक्स की सबसे ज्यादा एटॉमिक रेडियस होगी, उससे कम वाई, उससे कम जेड। ये क्या होगा, एटॉमिक रेडियस का ऑर्डर हो जाएगा। तो आप यहाँ पे क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना, ये एटॉमिक रेडियस का ऑर्डर हो गया, ठीक है। अच्छा, अब ये बोला which of the three is most electronegative atom, इसमें से कौन सा एटम जो होगा जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसे बोलते हैं, टेंडेंसी टू अट्रैक्ट इलेक्ट्रॉन, जो आसानी से इलेक्ट्रॉन क्या कर सके, अट्रैक्ट कर, अट्रैक्ट कर सके, है ना, बिटवीन टू बॉन्डेड एटम। दो, जैसे मान लो आपका ए और बी है, इसके बीच में जिसके पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जिसकी ज्यादा होगी वही अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को क्या कर लेगा, क्या कर ले, अट्रैक्ट कर लेगा। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे जब आपको मैं एक सिंपली लैंग्वेज बता देता हूं, जब आप लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, इंक्रीज होती है। क्यों इंक्रीज होती है? जो याद रखना, जितना ज्यादा न्यूक्लियर चार्ज होगा उतनी ज्यादा क्या होगी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी। जैसे आप समझ लो आपके घर के बाहर क्या है, सलमान खान आ जाए या कौन आ जाए, आलिया भट्ट आ जाए या करीना कपूर आ जाए, तो आप क्या जाएंगे, बाहर जाएंगे, जाएंगे क्यों, तो वो आपकी करीना कपूर या आलिया भट्ट क्या होंगी आपके लिए, आपके लिए वो सिंपली हो गए इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम। तो I hope आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो देखो, तो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी होगी, जेड की होगी। किसकी होगी बच्चा पार्टी, जेड की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा होगी। अच्छा, अब क्या बोल रहा है, अब ये बोल रहा है यहाँ पे write the formula of compound form between, ठीक है, एक्स एंड वाई के बीच में पूछ रहा है। एक्स का, चलो एक्स का एटॉमिक नंबर क्या है, सेवन, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर दे टू कॉमा फाइव, ठीक है ना। अच्छा, इसकी बैलेंसी कितनी हो जाएगी, अब बैलेंस, बैलेंसी जब हम निकालेंगे तो आपको पता है एट, एक से लेके चार तक तो बैलेंसी सेम होती है, पांच है तो आपको क्या करना होगा, eight minus valence electron, eight minus valence electron मतलब फाइव, मतलब कितनी होगी इसकी बैलेंसी, तीन। अच्छा, ऐसी बाई का निकालो, बाई का एटॉमिक नंबर कितना है, एट, तो इसमें निकालो क्या होगा बैलेंसी, इसकी बैलेंसी होगी, इसके सॉरी पहले क्या कर लेते हैं, इसका पहले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर लेते टू कॉमा सिक्स, तो इसकी बैलेंसी जब हम निकालेंगे तब कितनी आ जाएगी, देखो एट माइनस सिक्स है ना, मतलब कितनी आ गई, टू आ गई। इस तरीके से एक से चार तक तो बैलेंसी सेम रहती है, ठीक है, एक से चार तक यदि बैलेंस इलेक्ट्रॉन है तो उसकी बैलेंसी भी वही होगी। अच्छा, अब देखो, अब यहाँ पे बोल रहा है सिंपली नेक्स्ट जेड, जेड का क्या है, नाइन है, मतलब क्या हो जाएगा two comma seven, seven valence electron है, तो इसकी वैलेंसी कितनी हो जाएगी, इसकी वैलेंसी हो जाएगी एट माइनस सेवन, मतलब वन हो जाएगी। तो आई होप आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अच्छा, अब क्या बोल रहा है, एक्स और वाई के बीच में पूछ रहा है फॉर्मूला। जब एक्स और वाई के बीच में पूछ रहा है तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पे एक्स की वैलेंसी कितनी है, एक्स की वैलेंसी है थ्री और वाई की वैलेंसी कितनी है, वाई की वैलेंसी है टू, ठीक है। आप क्या करो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, बस क्या आ जाएगा, एक्स टू बाई थ्री आ गया। देखो कितना आसान है, ठीक है। अच्छा, इसी तरीके से एक्स एंड जेड में बताना है, तो एक्स की वैलेंसी कितनी है, एक्स की वैलेंसी है थ्री और जेड की वैलेंसी कितनी है वन, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो गया, एक्स जेड थ्री आ जाएगा। तो आई होप आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा बच्चा पार्टी। इसी के साथ ये चैप्टर होता है यहीं पे समाप्त। इसी तरीके से आप पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, और कहीं भी डाउट आ रहा है तो बार-बार आप वीडियोज देखते रहें, वन शॉट को देखते रहें, ठीक है। आपके लिए हर वन शॉट आ रहा है, आपके लिए मैथ्स का भी आ रहा है, साइंस का भी आ रहा है, तो अब तो आपको बोर्ड को फोड़ना ही है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें और कमेंट भी कर दिया करें। तो आई होप क्लियर होगा। मिलते हैं इसी तरीके की नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए thank you so much, tata, bye bye.